हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम आप लोग स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हमने पिछले वीडियो में देखा था कि हम एक्सेस की सर्विस कर रहे थे और इस वीडियो को हम कैरी ऑन करेंगे और देखेंगे। ये दूसरा पार्ट है दोस्तों एक्सेस का। अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा है तो उस पहले पार्ट को देख लीजिए कि एक्सेस की फुल सर्विस करते वक्त आपको क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी है। और इस दूसरे पार्ट में देखिए हम आपको बताएँगे कि कैसे कैसे देखिए ये ओरिंग को आपको बिठाना है, क्योंकि मोस्टली देखिए ये ओरिंग का जो बहुत प्रॉब्लम आता है दोस्तों। और अभी लॉकडाउन का समय है तो मेरे पास में रिसोर्सेज कम है, जिसकी वजह से देखिए मैं जो हो सकता है वो कम रिसोर्सेज में करने की कोशिश करूँगा। तो अभी मेरे पास में फेविक्विक वगैरह है नहीं दोस्तों तो इसका दूसरा भी हल देखेंगे हम क्या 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 चीज़ें कर सकते हैं और आपको क्या क्या चीज़ें नहीं करनी है, तो इस पर भी बात करेंगे। तो बहरहाल अभी देखिए ये हम हमने देखिए इसको कार्बेटर को यहाँ रख दिया और ये देखिए ये ओरिंग हम बिठा रहे हैं तो देखिए ये ऐसा बड़ी हो गई है ओरिंग। तो ये मोस्टली दोस्तों आप एक्सेस जब खोलेंगे तो आप में एक्सेस में एक्सेस के इसमें आपको ये प्रॉब्लम मिलेगी। तो इसका दूसरा विकल्प ये है कि मैं इसे कट कर कर और फिर क्या करूँ दोस्तों, इसको कट कर कर इसको माप कर बराबर से इसको लगा दूँ। तो अभी इसको कटिंग नहीं करेंगे, इस पर ये तीसरा तीसरा हमारा ऑप्शन होगा कि इसको कटिंग करने का ऑप्शन। बट अभी बहरहाल मैं इस पर देखता हूँ, हल्का सा बॉन्ड अप्लाई करेंगे बट ज़्यादा अप्लाई नहीं करना है। आ, मैं बॉन्ड रिकमेंड नहीं करता हूँ दोस्तों। अगर आप कभी भी कार्बेटर वगैरह साफ़ करते हैं तो बॉन्ड या आप ग्रीस वगैरह यूज़ करते होंगे तो मैं ये रिकमेंड नहीं करता हूँ। बट अभी क्या करें, मेरे पास में रिसोर्सेज का मतलब फेविक्विक की ज़रूरत थी मुझे, बट फेविक्विक है नहीं, तो मैं इस पर बॉन्ड हल्का सा लगाऊँगा, हल्का अप्लाई करूँगा ताकि वो ज़्यादा मात्रा में ज़्यादा मात्रा में लगाने पे क्या होगा दोस्तों, बहुत से लोग क्या ज़्यादा मात्रा में लगा देते हैं और वो कार्बेटर के अंदर चला जाता है और वो जेट जो आपके होते हैं, जो मेन जेट होता है और तो उसमें फंस जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है आपकी गाड़ी बंद पड़ेगी, स्टार्टिंग ट्रबल होगा, तो आपका क्लीन करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा आपका कार्बेटर। तो देखते हैं इसको थोड़ा आप लगाते हैं, अप्लाई करते हैं, फिर अगर नहीं बैठेगा तो हम तीसरा ऑप्शन अप्लाई करेंगे कि इसको कटिंग करने का, क्योंकि इसका रबर रबर मोस्टली दोस्तों बढ़ जाता है। तो आप एक्टिवा वगैरह का अगर कार्बेटर क्लीन करते हैं तो उसमें ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं आती है, खा बस इस एक्सेस में दोस्तों आपको प्रॉब्लम आएगी। आप इस तरह का अगर कार्बेटर आपका रहेगा तो उसमें ही प्रॉब्लम आएगी। तो ये न्यू मॉडल में कुछ इस तरह का कार्बेटर आता है और अभी तो ई एफ आई आने आ रही है दोस्तों, तो उसमें तो अलग ही सिस्टम है, तो वो भी आपको क्लीन करके दिखाएंगे उसमें क्या क्या चीज़ें आपको क्लीन करनी होती हैं। तो बहरहाल तो इस वीडियो को देखते हैं और कैरी ऑन करते हैं। तो मेरे पास अभी रिसोर्सेज कम है तो अभी इसका अप्लाई करते हैं। तो ये दूसरा ऑप्शन मैं अप्लाई करने की कोशिश करता हूँ। तो ये देखिए, तो पहला ऑप्शन था हमारा फेविक्विक इस्तेमाल करना, दूसरा देखिए दोस्तों, हम बॉन्ड हल्का सा लगाएँगे, एकदम थोड़ा सा अप्लाई करेंगे और उसके ऊपर लगा कर पोछेंगे ज़्यादातर। और ये जो बॉन्ड निकाला था मैंने दोस्तों, क्या था इसमें जो ऊपर का जो पोर्शन था वो जाम था मतलब थोड़ा हार्डपन था उसके इसमें तो इसकी वजह से मैंने इसको धो दिया। और जो दूसरा देखिए, ये दूसरा भाग है, इसको हम यूज़ करेंगे। हल्का सा स्टिकी थोड़ा हल्का बस स्टिकी होना चाहिए। तो ये देखिए कुछ इस तरह से आपको अप्लाई करना है। और इतना लगाना है कि आपकी बस ओरिंग चिपक सी जाए, जैसे कि आप फेविक्विक का इस्तेमाल कर रहे हैं, उस तरह से ऐसा काम करें। ज़्यादा नहीं हो कि आप जब आपकी जो वाटी को लगाएँ तो इसमें का जो बॉन्ड है वो अंदर चला जाए, ऐसा कुछ नहीं आपको करना है। तो लगाते वक्त इस चीज़ का एहतियात रखिए। तो देखते हैं ये कामयाब होता है कि नहीं होता है, क्योंकि हर चीज़ आपको बता कर चलूँगा और क्या किया मैंने तो वो चीज़ आपको बताना ज़रूरी है, क्योंकि आपके साथ में होगा तो आप परेशान हो जाएँगे, आप भी सोचेंगे कि मैंने क्यों खोल दिया, क्यों ऐसा किया। तो ऐसा कुछ नहीं होगा। अगर आप खोलते हैं कार्बोरेटर को तो आप परेशान नहीं होंगे। अगर आपने मेरा वीडियो देखा है तो दोस्तों पिछला वीडियो और इस वीडियो को अगर आप बड़ा गौर से देखेंगे तो आप परेशान नहीं होंगे, किसी भी चीज़ में आपको फंसने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हर चीज़ मैंने डीपली और एकदम डिटेल में बताई है ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। तो ये देखिए दोस्तों, ये भी बॉन्ड लगाने के बाद में भी जो हमारा ये रबर है ये बैठ नहीं रहा है। और मार्केट में आप ढूंढेंगे अगर रबर तो जल्दी मिलेगा नहीं दोस्तों। तो आपको तो पता ही है अभी लॉकडाउन का समय है, इसलिए मैंने डिटेल में आप लोगों के लिए बना रहा हूँ। तो आइए देखते हैं अब इसको तीसरा ऑप्शन मेरे पास में यही है कि इसको कटिंग कर दूँ। अब मैं आगे से इसको कटिंग करता हूँ एक पोर्शन को, और तीसरा ऑप्शन यही था दोस्तों कि इसको कट कर दिया जाए। अब इसके अलावा मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था, मेरे पास फेविक्विक था नहीं। तो अभी बहरहाल काम तो करना ही है, और बाद में इन केस मेरे पास फेविक्विक हुआ तो मैं इसको अप्लाई करूँगा। तो जो बॉन्ड लगाया था मैंने उसको पोंछ लेते हैं। तो ये देखिए हमने पोंछ लिया है। तो ये तीसरा ऑप्शन है, अभी इसको कैसे बिठाना है वो आप देखिए, बड़ा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि अगर आपने गलती की तो आपको देखिए ये ओरिंग ढूंढनी पड़ेगी। और ये देखिए, तो गलती की गुंजाइश नहीं है दोस्तों, अगर आप इस तीसरे ऑप्शन को अप्लाई करेंगे तो आपको गलती नहीं करनी है। तो ये देखिए कुछ इस तरह से माप आपको ले लेना है, ऐसा बिठाकर, तो कुछ इस तरह से बिठा कर और फिर माप ले लेना है। फिर से देख लीजिए आप, फिर से मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए हमने ओरिंग को लगाया इसमें कवर में, और ये देखिए पूरी तरीके से प्रॉपर तरीके से बिठा लीजिए और देख लीजिए कि कहाँ से हिस्सा इसका पोर्शन बड़ा हो रहा है। तो ये देखिए इतना सिरा इसका बड़ा है, तो इसमें गलती मत कीजिएगा दोस्तों, ज़्यादा आप पोर्शन मत काट दीजिएगा। इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा कि आप जब काटें तो हल्का इसको अप्लाई करें, हल्का सा काट दें, ज़्यादा मत काटें वरना क्या होगा, गैप ज़्यादा आ जाएगा और आप जब बिठाएँगे तो इसमें प्रॉब्लम हो जाएगी दोस्तों कि आप फिर क्या करें, आपके पास में ऑप्शन नहीं बचेगा कि आपको करना क्या है। तो अगर ऐसा भी कुछ होता है तो उसका भी ऑप्शन था मेरे पास में, बट वो किसी और वीडियो में आपको बताऊंगा दोस्तों कि उसके लिए आपको क्या करना है। अगर ऐसा कुछ हो जाता है, अगर आपको ओरिंग नहीं मिलती है तो उसके लिए भी मैं आपको ऑप्शन बताऊंगा कि क्या कर सकते हैं आप। अभी बहरहाल इसको हम फिट कर देते हैं और लीकेज नहीं होगा हंड्रेड परसेंट दोस्तों, आप ध्यान रखिए। बस जब आप कटिंग करें तो एक्सेस जो आपका जो रबर है, जो मतलब ज़्यादा बड़ा रबर है, उसी को कट करना है। इस चीज़ को आप मद्देनज़र रखिएगा। बस बाकी आप जिस तरह से कर रहे हैं, मैंने जिस तरह से किया है उसी तरीके से कीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा दोस्तों। और फिर से मैं कह रहा हूँ दोस्तों, अभी मेरे पास में देखिए सोर्सेज है नहीं, इस वजह से मैंने ऐसा किया है। तो आपके पास में जब नहीं होगा ऑप्शन तब आप ऐसा कीजिएगा, वरना ऐसा मत कीजिएगा। तो बहरहाल अभी इसको हम फिट कर लेते हैं और सब स्क्रू को आपको बराबर बराबर मात्रा में टाइट करना है। ऐसा नहीं कि एक तरफ का आपने पूरी तरीके से टाइट कर दिया और दूसरी तरफ का आपने ढीला छोड़ दिया। तो जब आप स्क्रू वगैरह टाइट करें तो दोस्तों तीनों तरफ भी इक्वल इक्वल कीजिए, पहले लगा लीजिए तीनों स्क्रू, फिर उसके बाद में इसको टाइट कीजिए। तो ये देखिए हमने लगा लिया है अभी ये, और ये ओरिंग भी देखिए मैंने लगा दिया आगे साइड में, जो कि मैंने निकाली थी ताकि ये एक्सपांड ना हो जाए। और इस ये देखिए ये जो कवर था हल्की सी पट्टी थी वाली, तो इसको कुछ इस तरह से लगाना है। तो अब इसको फिट करते हैं और सब सेम थिंग रहेगी दोस्तों, सब चीज़ें वैसी की वैसी रहेंगी, जैसे हमने खोली थी वैसे ही हमें फिट करना है, ज़्यादा कुछ चीज़ें देखनी नहीं है। तो ये देखिए कुछ इस तरह से ऐसा पकड़ कर आप फंसा लीजिए। और ओरिंग का ध्यान रखिए, ओरिंग आपकी गिरनी नहीं चाहिए दोस्तों। आप आगे चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं, अगर आप बॉन्ड चाहें आगे अप्लाई कर सकते हैं, अगले वाले आगे वाली जो ओरिंग है उसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं, बट कार्बोरेटर के अंदर वाली जो ओरिंग है उसके ऊपर अप्लाई मत कीजिएगा, या ग्रीस आप आगे अप्लाई कर सकते हैं बट जो अंदर वाली ओरिंग थी उसके ऊपर अप्लाई मत कीजिएगा। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। बाकी ये देखिए हमने दोनों बोल्ट फंसा लिए हैं, तो हाथ से दोनों बोल्ट्स को टाइट कर देंगे दोस्तों। और रिंग पाने का इस्तेमाल देखिए अभी क्यों नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि अभी इतना नेसेसरी नहीं है, बहुत ही प्यार से ऐसे हाथ से टाइट हो रहा है, तो अभी इसको पहले प्यार से ऐसे टाइट कर लेते हैं, फिर उसके बाद में इसको रिंग पाने की मदद से टाइट कर लेंगे। तो दोस्तों कार्बोरेटर फंसाने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। अगर आप ड्रेन पाइप देखिए, जो मैंने ये देखिए ये वाला जो पाइप है ये मैंने नहीं लगाया था, तो मैं ऐसे तो लगा दे रहा हूँ, देखिए मुझे अंदाज़ा है कि ऐसा लग जाएगा, बट अगर आपको नहीं अंदाज़ा तो आप पहले उसको ड्रेन पाइप को लगाइए, फिर आपका कार्बोरेटर फंसाइए, फिर उसके बाद में आप चौक वगैरह का, चौक वगैरह सॉरी चौक का भी अगर आप केबल पहले लगाना चाहें तो पहले लगा लीजिएगा।
ताकि आपको दिक्कत ना हो कि फंस नहीं रहा है तो ऐसा कुछ नहीं। तो हम जब दोस्तों चौका केबल बिठाएँगे तो आराम से बैठ जाएगा, क्योंकि हमें एक्सपीरियंस है तो क्योंकि हम बार बार इसमें ही काम करते रहते हैं तो आपको हमें एक्सपीरियंस हो जाता है कि हमें कैसे बिठाना है। तो अगर आप, अगर कार्बोरेटर फिट करते हैं तो पहले आप ड्रेन पाइप के जो पाइप है उसको लगा लीजिए, फिर उसके बाद में चौक का केबल लगा लीजिए, उसके बाद में आप दोनों बोल्ट्स को टाइट कर लीजिए, एक्सीलेटर का जो केबल है उसको लगा लीजिए, टीपीएस स्विच के जो वायर्स हैं उनको लगा लीजिए। और रही बात फाइनल दोस्तों, जो आपका जो हॉर्स पाइप है, पीछे का जो जो आपका जो कि फ़िल्टर में से जो पाइप आया होता है उसको लगाने की बात आती है, तो आपको कुछ बातें बता देता हूँ ताकि आपके काम आए दोस्तों, कि मोस्टली लोग उसको भी लगा देते हैं और गाड़ी फिर स्टार्ट करते हैं तो गाड़ी स्टार्ट जल्दी नहीं होती है दोस्तों। तो ऐसा क्यों होता है वो मैं आपको बताता हूँ। जब आप कार्बोरेटर को क्लीन करते हैं दोस्तों तो क्या होता है, जो आपका नीचे जो वाटी होती है उसमें जो पेट्रोल है वो नहीं होता है, और आप जब सेल्फ मारते हैं तो पेट्रोल बाद में सक करता है, आपका जो कॉक होता है, पेट्रोल जो कॉक जिसे कहते हैं, तो वो सक करता है, क्योंकि इसमें सक्शन वाला सिस्टम होता है कि जब आपका इंजन अप एंड डाउन होएगा और पिस्टन अप एंड डाउन होगा तो वो सक्शन पैदा होगा, और उसके बाद में जो आपका जो पेट्रोल कॉक है उससे पेट्रोल पास आउट होकर आपके कार्बोरेटर में आएगा। तो क्या होएगा, बहुत लेट होगा और वो आते आते आपको, आप जब सेल्फ मारेंगे तो आपकी बैटरी भी उतर सकती है। तो ऐसी कंडीशन में क्या कीजिए कि आप किक का इस्तेमाल कीजिए, किक का इस्तेमाल कीजिए और चार पांच किक मार लीजिए पहले। और इसमें देखिए मैंने क्या किया, देखिए ये देखिए मैं सक्शन कर ले रहा हूँ पहले से। देखिए हम लोग क्या करते हैं पहले दोस्तों, मैकेनिक क्या करता है कि पहले ही सक कर लेता है, जो एयर पाइप होता है उसको खींचता है और उससे उसको सक करता है, खींचता है, और जो पेट्रोल है वो निकालता है और इसमें लगा देता है। और निकालने के बाद में क्या होगा दोस्तों, वाटी में आपका पेट्रोल जमा हो जाता है और उसके बाद में वो किक मारता है तो जल्दी गाड़ी चालू होती है। और ये हॉर्स पाइप दोस्तों मैंने तो लगा दिया क्योंकि मेरे से चालू हो जाएगी गाड़ी, बट आप इसको पहले लगाइए मत, मैं आपको जो आइडिया बता रहा हूँ वो आप कीजिएगा। पहले इसको मत लगाइएगा, पहले आप गाड़ी को चालू करने की कोशिश कीजिएगा। अगर आपकी गाड़ी चार पाँच किक में नहीं चालू होती है तो आप क्या कीजिएगा, पीछे से हाथ रखिएगा, कार्बोरेटर का जो पीछे का सिरा है जहाँ पे आपका हॉर्स पाइप लगेगा तो उसमें हाथ रखिएगा, आपकी चार फिंगर को ऐसे रखिएगा और फिर किक मारिएगा या सेल्फ मारिएगा। तो क्या होगा, जो कार्बोरेटर में से, कार्बोरेटर का जो पेट्रोल है वो पीछे साइड में खींचेगा, तो आपका जो सक्शन है वो पीछे साइड से हल्का हवा जब अंदर नहीं जाएगी तो पेट्रोल पीछे साइड में आएगा, मतलब आपका जो पेट्रोल है वो कार्बोरेटर से तेज़ी से ऊपर आएगा और आपकी गाड़ी को क्या पेट्रोल ज़्यादा मिलेगा। चौक का, चौकी की जैसे इस्तेमाल होगा आपका, जो पीछे अगर आप हाथ रखते हैं तो चौक की जैसे अप्लाई होगा, ये सिस्टम चौक के जैसे अप्लाई होगा और आपकी गाड़ी चालू हो जाएगी दोस्तों। तो बहुत बार ऐसा होता है कि गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है पेट्रोल ना मिलने की वजह से, और चौक भी आप यूज़ करते हैं तो भी ऐसा नहीं होता है, चालू जल्दी नहीं होती है। तो आप हाथ रखिएगा, तीन चार फिंगर आपकी रखिएगा तो आपको, आप जब किक मारेंगे तो पेट्रोल आपके हाथ पर आएगा। तो ये समझ लीजिए कि हाँ जेट वगैरह बराबर काम कर रहा है और आपका कार्बोरेटर आपको, आपके इंजन को पेट्रोल प्रॉपर तरीके से दे रहा है। तो इस इस तरह से भी आप चेक कर सकते हैं कि अगर आपका कार्बोरेटर प्रॉपर क्लीन नहीं हुआ है तो आप फिंगर्स रख के ऐसा चेक कर सकते हैं। तो वो किसी और वीडियो में आपको मैं बराबर से बताऊंगा दोस्तों, बड़ी डिटेल में मैं आपको समझाऊंगा क्योंकि चीज़ें बहुत ज़्यादा लंबी हो रही हैं। तो मैं आपको उस वीडियो में बताऊंगा कि अगर कोई गाड़ी ऐसे चालू नहीं होती है, कार्बोरेटर का आपका प्रॉब्लम लग रहा है तो आपको कैसे उसे चेक करना है। तो बहुत ही अच्छे से मैं आपको सरलता से उसको समझाऊंगा। I hope आप लोगों को इतना कुछ समझ में आया होगा जो जो चीज़ मैंने आपको समझाई है। अगर नहीं सम, समझ में आई है तो मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछिए, और फिर भी अगर मैं अगर नहीं समझा पाया तो आपको वीडियो तो बनाकर ज़रूर बता दूंगा कि कैसे उसे करना है। और ये देखिए मेरे पास में पाने नहीं है, मतलब बारह नंबर का बारह नंबर का फिक्स पाना नहीं था, जिसकी वजह से मैंने देखिए पकड़ के इस्तेमाल किया। आप भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास में लिमिटेड स्पेयर पार्ट्स हैं तो आप ऐसे इस्तेमाल कर सकते हैं, पकड़ को एज अ पाने के जैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, फिक्स पाने के तौर पर, रिंग पाने के तौर पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये देखिए हॉर्स पाइप हमने इसका लगा दिया है। तो इसी की बात कर रहा था मैं कि अगर आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है तो आप इस फॉर्मूले को अपना सकते हैं। और अगर उसके बाद में भी अगर आपकी गाड़ी नहीं स्टार्ट हो रही तो आप प्लग चेक कर लीजिएगा, प्लग का भी प्रॉब्लम होता है बाज़ दफ़ा। <clears throat> तो गाड़ी की जब सर्विस करें तो प्लग वगैरह भी चेक कर लीजिए दोस्तों, अगर आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती जल्दी से। तो इस गाड़ी में तो इतना ज़्यादा कुछ ट्रबल था नहीं, मतलब बैटरी से रिलेटेड इसमें ट्रबल था, तो इसकी वजह से ज़्यादा इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो तो आइए गाड़ी की तरफ फिर से आते हैं और अब इसे चालू करने की कोशिश करते हैं कि चालू होती है कि नहीं। देखते हैं हमने प्रॉपर क्लीन किया है कि नहीं कार्बोरेटर को, तो देखते हैं गाड़ी स्टार्ट होती है कि नहीं दोस्तों। तो ये देखिए हमने एक किक मारी और हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई दोस्तों। जबकि इसमें देखिए बैटरी का भी इशू था, बट हमारी जो गाड़ी है वो एक किक में स्टार्ट हो गई दोस्तों। तो ये देखिए बहुत ही स्मूथ और ये देखिए एक किक में दोस्तों आप, आपकी गाड़ी स्टार्ट हो रही है। और पहले बहुत स्टार्टिंग ट्रबल दे रही थी दोस्तों। तो ऐसा भी होता है कि अगर आपकी कार्बोरेटर में प्रॉब्लम हो या कचरा हो तो ऐसा होता है कि आपकी गाड़ी जल्दी स्टार्ट नहीं होती है, तो कार्बोरेटर को आप प्रॉपर क्लीन करवा लीजिए दोस्तों अगर ऐसा कुछ प्रॉब्लम है तो। अब फाइनली हम इसके फ़िल्टर को फिट करते हैं और फ़िल्टर का प्रोसेस तो वही है दोस्तों जैसे कि हमने पहले किया था।
तो जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों, इसमें कोई भी ज़्यादा डस्ट है ही नहीं और ये हमारा जो फ़िल्टर है वो सही है, क्योंकि इसके ऊपर जो कवर दिया होता है मतलब जो स्पंज वाला लेयर दिया होता है, उसकी वजह से क्या होता है दोस्तों, जो डस्ट है उसी के ऊपर आकर रुकता है और उसी को आप क्लीन कर दीजिए प्रॉपर तरीके से तो आपका जो फ़िल्टर है वो रिप्लेस नहीं करना पड़ेगा। तो अभी बहरहाल इसमें तो एक एडवांटेज दिया गया है दोस्तों कि इसको आप क्लीन कर लीजिए और आपका जो फ़िल्टर है वो बच सकता है। तो पहली और दूसरी सर्विस आप दोस्तों फ़िल्टर नहीं चेंज करेंगे तो चल जाएगा, बट अगर आपकी ज़्यादा लॉन्ग रनिंग है तो आप फ़िल्टर को रिप्लेस कर दीजिएगा, क्योंकि एवरेज में फ़र्क पड़ता है दोस्तों। अगर आप लॉन्ग रनिंग करते हैं तो क्या धूल मिट्टी ज़्यादा आपका जो कार्बेटर, जो आपका कार्बेटर है वो सक करता है और फ़िल्टर के थ्रू होते हुए वो जाता है, तो ज़्यादा डस्टी होने के चांसेस हो जाते हैं। तो ये देखिए आपके फ़िल्टर में ज़्यादा कार्बन जमा हो सकता है, तो इसको भी प्रॉपर ऐसा क्लीन कर लीजिए। तो ये देखिए हमने इसका इस्तेमाल भी कर लिया और साथ ही साथ अब इसको प्रॉपर ऐसे क्लीन भी कर ले रहे हैं। मतलब हमने प्रॉपर ऑप्टिमाइजेशन किया है आपके जो पेट्रोल का प्रॉपर इस्तेमाल किया है दोस्तों। और ये देखिए कुछ इस तरह से आपको अच्छे से क्लीन कर लेना है। और क्लीन करने के बाद में दोस्तों आप देख रहे हैं इसको अच्छे से फिट कर लेते हैं और आराम से बिठाना है। और कोई टेंशन लेने की बात नहीं दोस्तों, ये फ़िल्टर बहुत आसानी से बैठेगा, बस आपको फंसाना है। अगर नहीं फंसता तो दोस्तों एक हाथ से हल्का सा पकड़ कर और फिर इसको बिठाइएगा। वैसे तो बैठ जाएगा दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं। मैंने देखिए ज़्यादा कुछ चीज़ें खोली नहीं है, उसके बावजूद इसका फ़िल्टर वगैरह देखिए ऐसे क्लीन कर ले रहा हूँ मैं। तो ये देखिए, अगर दोस्तों आप बार बार आपको कार्बोरेटर खोलने की ज़रूरत भी नहीं, ये चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप सर्विस कर रहे हैं तो आपको बार बार कार्बोरेटर खोलने की ज़रूरत नहीं है। आप दस हज़ार किलोमीटर अगर चलाते हैं तो उसके बाद में आप अपने कार्बोरेटर को खोलिए और उसे क्लीन कीजिए। वरना क्या कीजिए, आप जो फ़िल्टर है उसको क्लीन कीजिए और साथ ही साथ आपके जो ब्रेक शू वगैरह हैं उनको क्लीन कर लीजिए। तो यही सब आपको करना है। जो जनरल सर्विस होती है दोस्तों कुछ इस तरह से आप कर सकते हैं और ज़्यादा आपको इतना हेडेक लेकर रहने की ज़रूरत नहीं है। आप प्रॉपर क्लीन कीजिए आपके फ़िल्टर को। अगर आपका फ़िल्टर साफ़ रहेगा तो आपका जो कार्बेटर है उसको जल्दी डस्ट होएगा ही नहीं, उसमें जल्दी डस्ट होगा नहीं तो आपको उसे बार बार क्लीन करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए जो चार स्क्रू थे ये हमने खोले थे यहाँ से और इसको हम फिट कर देते हैं। तो दोस्तों ये जो आपका जो ये देखिए ये कवर है, यहाँ पे भी एक होल होता है और उसमें से आप स्क्रू ड्राइवर डालकर इसे ऐसे लगा लीजिए और इसे टाइट कर दीजिए। चार स्क्रू हमने फिट कर दिए, ऊपर के क्लिप हमने लगा दिए दोस्तों। तो क्लिप मैंने आपको दिखा नहीं पाया हूँ। तो हाँ दोस्तों मैं बात कर रहा था आपको, अगर आप अपनी गाड़ी को मेंटेन रखना चाहते हैं तो आप क्या कीजिएगा, अगर आपको सर्विस बार बार नहीं करानी तो आप उसका फ़िल्टर बराबर क्लीन करवा लीजिए, ऑयल बराबर चेंज करवा लीजिए और आपके जो ब्रेक शू वगैरह हैं उनको क्लीन करा लीजिए। तो इतना वो हो गया दोस्तों, आपका इतना चीज़ें इनफ है। और बाकी चीज़ों को धीरे धीरे आप देखते रहिए कि अगर आप में कुछ आपकी गाड़ी में प्रॉब्लम हो जा रही है, जैसे कि स्टेयरिंग का प्रॉब्लम हो रहा है या आपकी गाड़ी में कुछ भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप उसे दिखा सकते हैं अगर आपको ऐसा लगता है तो। बाकी तो आप ऐसा कैरी ऑन कर सकते हैं, आपकी गाड़ी को इस तरह से आप हेल्दी रख सकते हैं दोस्तों। तो अभी हम पीछे का ब्रेक लूज़ कर लेते हैं, क्योंकि हम पीछे का ब्रेक शू वगैरह अभी क्लीन करने वाले हैं। तो इसको पहले मैं निकालता हूँ और इसको पहले क्लीन करता हूँ और प्रॉपर क्लीन करना है दोस्तों, ऐसा नहीं है कि हम बस निकालेंगे और इसको ऐसे क्लीन कर लेंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है। ये देखिए यहाँ से भी डस्ट आ रहा है, तो ये जो बाहर का जो डस्ट है दोस्तों ये वॉशिंग कर कर निकल जाएगा। तो बाहर पे इतना कुछ आपको करने की ज़रूरत नहीं है, आपको वॉशिंग प्रॉपर करा लेनी है तो आपका जो डस्ट वगैरह है बाहर का वो निकल जाएगा। और ये देखिए खोलने का दोस्तों दो दो तरीका है, आप ब्रेक दबा कर ब्रेक दबा कर टायर को नीचे दबा दीजिए, मतलब डबल स्टैंड से उतार कर आप ऐसा कर सकते हैं, डबल स्टैंड से उतारिए, किसी से पकड़वाइए और ब्रेक दबाइए और उसके बाद में इसका नट जो है आप खोल लीजिए, बाईस नंबर का जो इसका नट है वो खोल लीजिए। वरना दूसरा ऑप्शन क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए ये पानी के इस्तेमाल कर कर ये देखिए कुछ इस तरह से, बट ये जब आप लगाइएगा तो इसमें दोस्तों क्या ख़तरा है देखिए वो मैं आपको बताता हूँ। अगर कोई अनाड़ी व्यक्ति रहेगा वो अगर करेगा तो क्या होगा दोस्तों कि ऐसी चीज़ लीजिए जो कि आपके जो ड्रम के जो सरफेस को पूरी तरीके से कवर करे और फिर उसके बाद में प्रॉपर तरीके से बैठा रहे। तो ये टूटेगा तो नहीं जल्दी दोस्तों, अगर देखिए आपकी आपकी अगर किस्मत ख़राब है तभी ये टूट सकता है, वरना देखिए अभी मैंने इतने साल से मैं कर रहा हूँ बट हमसे तो कभी टूटा नहीं है कोई भी चीज़ें जो है आपके जो ड्रम वगैरह की जो चीज़ें हैं। तो आई होप आपसे भी ना टूटेगा, आप बस थोड़ा सा दिमाग लगाइए कि कैसे इसे खोलना है। आपको मैंने बता दिया कि आप इसे कैसे खोल सकते हैं बिना पाने की मदद से। तो आप 22 नंबर का खाली रिंग पाना लीजिएगा और इसको गाड़ी को उतार कर आप ब्रेक दबाइएगा और उसके बाद में इसको खोलिएगा, मतलब इसमें पाना लगाइए और पैर से इसे खोल लीजिए, जैसे हमने अभी खोला था तो ऐसे भी आप खोल सकते हैं, वरना आप इस पाने की मदद से जैसे हमने इसको अटकाया था वैसे अटका कर और फिर इसे खोलिए तो ऐसे भी खुल जाएगा दोस्तों। तो ये कोई बताता नहीं दोस्तों, ये सब चीज़ें बस फास्ट फॉरवर्ड कर कर लोग कैरी ऑन कर देते हैं ताकि आपको पता ना चले कि कैसे वो खोलते हैं। बट मैंने आपको बताया क्योंकि मैं प्रॉपर आपको बताने वाला हूँ। और ये देखिए ये इसका जो टायर है ये निकल नहीं रहा दोस्तों। अब टायर ना निकले तो क्या करें आप, ये भी दिक्कत वाली बात है कि अभी टायर नहीं निकल रहा आपका। ये देखिए मैंने ब्रेक पूरा लूज़ कर लिया है, बावजूद इसके इसका टायर जो है वो निकल नहीं रहा है।
तो इसमें आप क्या करेंगे दोस्तों, अभी इसमें तो आप परेशान हो जाएँगे कि आपका टायर निकल ही नहीं रहा तो आप करेंगे क्या, क्लीन क्या करेंगे जब आपका टायर ही नहीं निकल रहा है। तो इसमें आप क्या कीजिए वो भी मैं आपको बताता हूँ कि क्या कर सकते हैं आप। आप पूरा लूज़ कर लीजिए, आपका जो ब्रेक है वो पूरा, पूरी तरीके से लूज़ कर लीजिए। और पूरी तरीके से लूज़ करने के बाद में दोस्तों आप क्या कीजिए, अगर आपका टायर नहीं निकल रहा है तो मोस्टली हम कैसे निकालते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। और सब लोग दोस्तों ऐसे ही अप्लाई करते हैं, ऐसा नहीं है आपको बस वीडियो में दिखाया नहीं जाता है कि टायर अगर आपका ना निकलता हो, मतलब आपकी गाड़ी में अगर ऐसा कुछ प्रॉब्लम हो तो उसे कैसे करना है, ऐसा कुछ आपको बताते नहीं, बस गाड़ी के टायर को निकाल देते हैं या कुछ भी चीज़ें करते हैं तो वो निकाल कर दिखा देते हैं। तो ये देखिए अभी मेरे पास में हैमर नहीं है, तो दोस्तों क्या करूँगा मैं, इसका जो टायर है केवल टायर पे आपको ये देखिए आपको ऐसे फटकर देना है, मतलब ऐसा देखिए लात का इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी मेरे पास में देखिए सॉरी ये स्टैंड से उतरने का भी चांसेस रहेगा दोस्तों, इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। तो स्टैंड से उतरे ना, आप बराबर से पकड़िए रख, पकड़ के रखिएगा आपके गाड़ी को। और ये देखिए कुछ इस तरह से मैं मारूंगा क्योंकि मेरे पास में हथौड़ी है नहीं और हैमर का इस्तेमाल मैं करता था आपको दिखाने के लिए। ये देखिए इधर पे आपको इस सरफेस पे आपको हिट करना है, ऐसा नहीं कि आप रिम पर हिट करेंगे दोस्तों, रिम पर मत हिट कीजिएगा कभी भी। आप अगर हिट करें मतलब मारें पैर से तो आप इस पे मारिए, या आप हथौड़ी वगैरह से मार रहे हैं, हैमर से अगर मार रहे हैं तो टायर पे मारिएगा, ना कि आप रिम पर मारिएगा। रिम पे मारेंगे तो बैंड हो जाएगा आपका रिम और ये निकलेगा नहीं। तो ये देखिए बहुत ज़्यादा जाम था दोस्तों, तो इसको अभी हमने निकाल लिया। बस देखिए मेरे पास में दूसरा कोई बंदा है नहीं, तो फिर भी मैं इसको टेढ़ा कर कर हल्का निकाल लेता हूँ आप लोगों के लिए। तो वीडियो में बड़ी मेहनत लगी है दोस्तों, तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि हर चीज़ मैंने खुद से की आपको बताने के लिए, पूरी प्रॉपर तरीके से हर चीज़ कैसे करते हैं वो भी मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये देखिए जो आप डस्ट देखेंगे ना दोस्तों, तो यही जो डस्ट होता है वो आपका, आपका जो ब्रेक शू होता है उसके ऊपर जाता है। तो बहुत से लोग क्या करते हैं, ब्रेक शू ओनली क्लीन करते हैं और हो जाता है आपका जो ब्रेक शू क्लीन हो गया तो वो सोचते हैं कि आपका जो ब्रेक है प्रॉपर लगने लगेगा। तो ऐसा नहीं है दोस्तों, आपको क्या करना है, जो आपका ड्रम है उसको प्रॉपर क्लीन करना है, क्योंकि देखिए ड्रम पे जो कचरा है वो इन फ्यूचर में क्या होगा, आपके जो ब्रेक शू है उसके लेयर पर, लेदर पर जाएगा और वो उस पर जम जाएगा। और ये देखिए जब ये चलता रहेगा तो इसमें जो कचरे होंगे वो आपके जो देखिए ड्रम का जो सरफेस है उसके ऊपर गिरेगा और आपके जो ब्रेक शू है उसके ऊपर लगेगा और बाद में फिर वापस से वैसे ही हो जाएगा आपका ब्रेक शू। आप चलाएंगे दो चार दिन में आपको ब्रेक वैसे के वैसे ही लगने लगेंगे। आप सोचेंगे कि मेरा ब्रेक फिर से कम लगने लगा, ऐसा क्यों हो रहा है। तो ऐसे में देखिए आप पहले प्रॉपर क्लीन कर लीजिए आपका जो ड्रम है उसको प्रॉपर क्लीन कीजिए, और उसके बाद में मैं आपको बताऊंगा क्या-क्या चीज़ें आपको क्लीन करनी है। तो ये देखिए काफ़ी डस्ट निकल रहा है, आप देखेंगे तो इसमें से काफ़ी डस्ट निकल रहा है दोस्तों। ये देखिए तो कोई भी आप ब्रेक शू वगैरह क्लीन करें तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि आपका ड्रम जो है वो प्रॉपर हो, साफ़ हो। और ये देखिए, ये पेट्रोल का इस्तेमाल कर रहा हूँ दोस्तों मैं, आप भी यूज़ कर सकते हैं, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। तो ऐसे आप खोल सकते हैं। और अभी टायर फिट करते वक्त मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा दोस्तों, आप वो उस चीज़ को ध्यान रखिएगा अगर आप टायर फिट करें तो। बट अभी देखिए मैं इसको, अभी इसको तो पहले प्रॉपर क्लीन कर लेते हैं, इसको पोंछ लेते हैं फटाफट और इसको फिर फिट करेंगे। बट उससे पहले हर चीज़ मैं आपको बताऊंगा कि और क्या-क्या चीज़ें आपको देखनी है और क्या-क्या चीज़ें करनी है। तो ये देखिए, कपड़े का इस्तेमाल कीजिए, साफ़ कपड़ा लीजिएगा दोस्तों, ऑयली कपड़ा मत लीजिएगा, साफ़ कपड़े का इस्तेमाल कीजिएगा। ऑयली कपड़ा अगर लेंगे तो क्या होगा कि ऑयल चिपक जाएगा आपके ड्रम में और जब ब्रेक आप मारेंगे तो ब्रेक लगेगा नहीं प्रॉपर, और फिर बाद में ये होगा कि आपको ब्रेक शू चेंज करना पड़ेगा, ये चेंज करना पड़ेगा, वो चेंज करना पड़ेगा, तो ऐसा कुछ प्रॉब्लम हो आपके साथ में हो सकता है। तो ऐसा कुछ मत कीजिए, आप साफ़ कपड़े का इस्तेमाल कीजिए, इसको प्रॉपर क्लीन कीजिए और जब प्रॉपर क्लीन हो जाए तो इसको हल्का सूखने के लिए रख दीजिए। देखिए मैंने थोड़ा इसको अप्लाई किया, देखिए ये आप डस्ट देखेंगे, देखिए कार्बन देखिए फिर भी निकल रहा है, तो ऐसा दिखता नहीं है आपको कि इसमें कचरा है, बट देखिए आप जब क्लीन करेंगे तो आपको दिखेगा कि इसमें बहुत सारा कचरा है। और ये देखिए अभी हमारा जो ड्रम है वो प्रॉपर साफ़ हो गया है। तो बाहर की सुंदरता को मैं नहीं निहारना चाहूँगा दोस्तों, मैं अंदर की सुंदरता को निहारूँगा, क्योंकि अंदर से अगर आपकी चीज़ें साफ़ होंगी तो बाहर तो ऑटोमेटिकली आप जब वॉशिंग कराएंगे तो साफ़ हो ही जाएगी। तो अगर आप ब्रेक शू दोस्तों साफ़ कराते हैं तो आप एक चीज़ और कर सकते हैं कि आप पहले अगर जब वॉश कराएं, पहले आप कार्बेटर वगैरह क्लीन कर लिए, फ़िल्टर क्लीन कर लिए, आप गाड़ी को वॉश करा लीजिए। वॉश कराने के बाद इसको खोलिएगा तो ज़्यादा इफेक्टिव होगा, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि किसी किसी गाड़ी में क्या होता है दोस्तों कि पानी चले जाता है, ड्रम में पानी चले जाता है, तो ऐसा ऐसा भी प्रॉब्लम होता है। तो आप वॉश करा कर फिर उसके बाद में ड्रम को खोलिएगा और आपके जो ब्रेक शू है उनको क्लीन कीजिएगा तो ज़्यादा असर दिखेगा आपको और आपका जो ब्रेक है वो ज़्यादा प्रॉपर लगेगा। तो अभी बहरहाल इसको तो हमारी हमारी गाड़ी को वॉश नहीं करना है और इस वजह से मैंने इसको क्लीन नहीं किया, पहले वॉश नहीं करा है। और ये देखिए मार्किंग कर लीजिएगा, जब भी आप इसको निकालें, ब्रेक शू को बाहर निकालें तो आप मार्किंग कर लीजिएगा। और मैंने ब्रेक शू को बाहर इसलिए निकाला है ताकि आप लोगों को दिखा सकूं। और जो हमारे मोस्ट ऑफ द पीपल जो भी वॉच कर रहे हैं इस वीडियो को, जो हमारे जो कस्टमर हैं या सब्सक्राइबर हैं जो भी हमारे इस वीडियो को वॉच कर रहे हैं, तो आप ये लाइनर को बाहर मत निकालिएगा दोस्तों, क्योंकि मेरी सलाह मानिएगा, आप लाइनर को बाहर मत निकालिएगा। आप अंदर ही लगाकर उसे ऐसा नीचे से आप हाथ डालकर उसे क्लीन कर सकते हैं। देखिए कुछ इस तरह से खाली आपको पॉलिश पेपर का इस्तेमाल करना है और इसे ऐसे ऐसे क्लीन कर देना है। देखिए आप इस तरह से इसे अप्लाई कीजिए और साफ़ कर कर उसे लगाइएगा।
तो ये बताने का मकसद ये है दोस्तों, और आपको ये इसलिए मैं आपको चेतावनी दे रहा हूँ ताकि आप अगर निकालेंगे तो आपसे ब्रेक शू बैठेगा नहीं, क्योंकि बिठाने में थोड़ा डिफ़िकल्ट होगा आपके लिए। मैं, हम लोग बिठाएँगे तो बैठ जाएगा, मैकेनिक से बैठ जाएगा दोस्तों, क्योंकि मैकेनिक थोड़ा खींच खाच के बिठा देगा कैसे न कैसे करके, क्योंकि उसे एक्सपीरियंस होता है, डेली डेली वही काम करना है तो उसको एक्सपीरियंस है। और आप इसका फ़र्क देखिए दोस्तों, इस ब्रेक शू का देखिए फ़र्क देखिए, जो मैंने क्लीन किया और ये जो ये शाइनिंग पन है इसको हटाना रहता है, जो शाइनिंग आ जाती है आपके लेयर में तो चूचा करके आपकी गाड़ी आवाज़ करती है, आपके जो ब्रेक मारते हैं तो आपकी गाड़ी में ऐसा प्रॉब्लम होता है कि आपकी गाड़ी आवाज़ कर रही है दोस्तों। तो ऐसा कुछ हो तो आप ब्रेक शू वगैरह क्लीन कर लीजिए। और उसके बाद में भी अगर आवाज़ आ रही है तो आप लाइनर को चेंज कर दीजिए, ओजी लाइनर डाल दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी दोस्तों, आपकी जो आवाज़ है वो ख़त्म हो जाएगी। तो मैं कह रहा था दोस्तों, आप अगर निकालने की कोशिश ना कीजिएगा इसको, आप जो ब्रेक शू क्लीन करें तो इसको लगा लगा हुआ ही आप क्लीन कर लीजिए। अगर आप लगा हुआ क्लीन करेंगे तो बेटर है आप लोगों के लिए, आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। बट जो जो बंदा अगर चाहता है, जिसमें मतलब ललक हो, जो बंदा बहुत ही डेस्परेट हो, उसको नहीं प्रॉपर निकाल के क्लीन करना है तो वो भी ऐसे भी कर सकता है, कोई इसमें दो राय नहीं है। बट ये कि बस आपको आपकी जो स्प्रिंग है थोड़ा हल्का सा फैलाना पड़ता है, जब आप बिठाएँ तो हल्का सा इसको खींच कर बिठाना पड़ता है। तो इसलिए मैं आपको कह रहा था अगर आप ना निकालें तो बेटर है। और जब भी, भी फिट करें तो ये देखिए जो स्प्रिंग है ये बराबर देख ले कि बराबर बैठी है कि नहीं बैठी हुई है, ऐसा ना हो कि हम बिठा दिए लाइनर को और स्प्रिंग प्रॉपर बैठी नहीं है और हमारी स्प्रिंग निकल कर अंदर ही गिर गई है दोस्तों और हमारा ब्रेक लग ही नहीं रहा है। हम सोच रहे हैं कि हमारा ब्रेक क्यों नहीं लग रहा है, हमारी गाड़ी जाम क्यों चल रही है और ब्रेक लग भी रहा है तो ऐसा क्यों लग रहा है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए, स्प्रिंग बराबर बिठाइए और चेक कर लीजिए बराबर बैठी है कि नहीं। और ये देखिए ये डस्ट एरिया भी है दोस्तों, इधर पे भी देखिए डस्ट है, ये देखिए ये सबको आपको क्लीन करना है। ये देखिए जो इसका भी सरफेस है इसको भी अच्छे से क्लीन कर लीजिए। तो ये देखिए कुछ इस तरह से ऐसा अप्लाई करना है आपको, ब्रश का इस्तेमाल कीजिए और इसको ऐसा प्रॉपर क्लीन कर लीजिए। ये देखिए जितना डस्ट हो सके उतना निकाल दीजिए दोस्तों, जितना हो सके आपसे उतना आप डस्ट को निकाल दीजिए, साफ़ कर लीजिए। मेरे पास ब्रश है तो इसलिए मैं ब्रश की मदद से इसको क्लीन कर ले रहा हूँ और कपड़े से इसको अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। तो आप क्लीन करें ब्रेक शू को तो आपको क्या क्या चीज़ें चेक करनी है वो भी मैं आपको बताता हूँ। अभी बहरहाल इसको अच्छे से प्रॉपर क्लीन कीजिए, पहले ड्रम को क्लीन कीजिए, फिर ये देखिए जो इसका जो जहाँ पे बैठता है उसको क्लीन कीजिए, साथ ही साथ आपके ब्रेक शू को क्लीन कीजिए। तो तीन चीज़ें आपने क्लीन कर ली दोस्तों, ऐसा नहीं कि आपको एक ही चीज़ क्लीन करना है ओनली ब्रेक शू, तो ऐसा कुछ नहीं है, आपको ये सब चीज़ें भी क्लीन करनी है। और जब ये सब चीज़ें क्लीन हो जाए तो और एक चीज़ है जो मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या चीज़ चेक करना है। तो आइए दिखाता हूँ आपको मैं कि क्या चीज़ और एक आपको चेक करनी होती है और क्या चीज़ें आपको ध्यान रखनी होती है।
तो ये देखिए कच्चा कपड़े की मदद से साफ़ कर लेता हूँ और काफ़ी डस्ट निकल रहा है, आप देख रहे हैं। तो इसमें ये देखिए जो आपका जो केम होता है दोस्तों, ये जो केम, इसको केम कहते हैं, तो ये आपका फ्री होना चाहिए। ये देखिए अगर ये फ्री नहीं है तो इसको आपको फ्री करना है दोस्तों। अगर ये फ्री नहीं है तो इसको खोल कर इसको प्रॉपर ग्रीसिंग कर कर फिर इसको फ्री करना है। तो इस, इसमें तो देखिए दोस्तों इसमें प्रॉब्लम कोई है नहीं और बहुत ही स्मूथ है और काम कर रहा है अच्छे से। तो इसको हमें क्लियर बस साफ़ कर लेना है और साफ़ कर कर लगा देना है। तो बाज़ दफ़ा ये भी होता है कि हमारा केम जाम होता है और हम परेशान होते हैं कि हमारा ब्रेक क्यों जाम हो रहा है और ऐसा क्यों हो रहा है, हमारी गाड़ी में ऐसा प्रॉब्लम क्यों हो रहा है, हमारी गाड़ी दब कर क्यों चल रही है। तो ये जो केम है आपका फ्री होना चाहिए दोस्तों। तो हमारा जो केम है वो फ्री है और अब इसको इसको लगा देते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरह से लगाना है। तो मो कोई कुछ कुछ लोग क्या होता है कि इसमें ग्रीस लगाने की कोशिश करते हैं और ग्रीस लगाएंगे तो दोस्तों क्या होता है, ग्रीस लगाने पर क्या होता है कि अगर आप ग्रीस लगाते हैं कहीं पे भी तो वो हीट होने के बाद में आपका टायर पीछे का ज़्यादा हीट होता है। आप ये इस चीज़ का ध्यान रखिए। अगर आप ग्रीस वगैरह का इस्तेमाल करते हैं तो ऐसा मत कीजिएगा। <clears throat> आप हल्का सा ऑयल वगैरह अप्लाई कर सकते हैं, बट ग्रीस वगैरह मत ज़्यादा यूज़ कीजिएगा। और अगर करें भी तो एकदम नॉर्मल यूज़ कीजिएगा। और ये हमारा प्रॉपर क्लीन हो गया, आप फिट करते हैं इसको। तो क्या होता है दोस्तों, आपका जो टायर है वो बहुत हीट होता है, जिसकी वजह से क्या होता है वो ग्रीस गल जाएगा और गलने की वजह से क्या होगा, आपके जो ड्रम पे आएगा और ड्रम पे आने के बाद क्या होगा कि आपका जो ब्रेक है वो लगेगा नहीं दोस्तों। तो ग्रीस वगैरह ज़्यादा इस्तेमाल ना कीजिए, ना के बराबर अगर आप, आपको यूज़ करना है तो एकदम ना के बराबर यूज़ कीजिए, जो कि दिखे ना आपको, पारदर्शी ना हो, ओनली हाँ दिखे कि हाँ लग गया है, बस हल्का सा अप्लाई कीजिए अगर लगाना है तो। तो ये देखिए कुछ इस तरह से आपको बिठाना है। अब टायर बिठाने में दोस्तों ये दिक्कत है कि दो व्यक्ति की ज़रूरत पड़ती है, तो बट मैं इसको देखो हल्का सा ऐसा टेढ़ा करता हूँ गाड़ी को हाथ से अपने और फिर इसको बिठाता हूँ। ये देखिए कुछ इस तरह से मैंने टेढ़ा किया और ऐसा आप कर रहिएगा तो दोस्तों ये ध्यान रखिएगा किसी और एक व्यक्ति को आप पास में रखिएगा, वरना क्या होगा आपकी जो गाड़ी वो स्टैंड से उतर जाएगी और स्टैंड से उतरने के बाद में ये डायरेक्टली नीचे गिरेगा, तो इंजन का पोर्शन डायरेक्टली नीचे गिरेगा। तो ये आप ध्यान रखिएगा, बड़ा ही इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ दोस्तों मैं, गौर कीजिएगा। अगर आपके गाड़ी उतरती है तो आपका जो केसिंग है वो टूट सकता है दोस्तों, तो ये आप ध्यान रखिएगा। अगर आप गाड़ी को अगर ऐसा टेढ़ा कर रहे हैं अकेले में तो ऐसा ये डेंजरस हो सकता है आपके लिए। तो आप दो लोग रहें तो आप इसका इस्तेमाल कीजिएगा। और मैंने तो दोस्तों टेढ़ा कर लिया, मुझे आइडिया था तो मैंने टेढ़ा कर कर और इसे लगा लिया है। और अभी इसके बोल्ट को टाइट कर देंगे।
तो इसके बोल्ट को हम टाइट कर लेते हैं। तो कुछ इस तरह से आपको फिट कर लेना है दोस्तों। और केसिंग वगैरह आपका ना टूटे, पीछे का देखो चैम्बर टूटने का डर होगा दोस्तों, अगर ये आपका गिरेगा तो ये टूट सकता है। ये आपका जो साइलेंसर है ये टूट सकता है, ये डायरेक्टली आपका नीचे जाएगा और टूटने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरह से आपको इसे टाइट कर लेना है और पाना लगाकर इसे हम टाइट कर लेंगे। तो कैरी ऑन करता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों। तो आई होप दोस्तों आप लोगों को डिटेल में जो मैं वीडियोस दे रहा हूँ तो आप लोगों को बहुत, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होगी और आप लोगों के बड़े काम आएगी दोस्तों। तो आप लोगों को वीडियो कैसा लग रहा है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट है मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, किसी के भी रिगार्डिंग जो भी आपको पूछना है वो आप मुझसे पूछ सकते हैं दोस्तों। तो आई होप दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, अगर पसंद आया तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा दोस्तों। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, गुड बाय। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखें, keep smile always, be happy, take care, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं वापस, टेक केयर, बाय।